हम कई बार करते हैं अगर हो सके कभी-कभी होता है कि बहुत तकलीफ है और नहीं हो रहा काम बहुत दिनों से लगे हो नहीं हो रहा हरा मुंग ले जाओ मुंग के दाने तो रहते हैं गर में केवल 31 मुंग के दाने लेकर जाईए 31 चावल के दाने लेकर जाईए और 31 ही बेलपत्र लेकर जाईए जिस दिन सोमबार की अश्टमी हो कौन से दिन सोमबार की अश्टमी हो उस दिन शंकर जी के मंदिर में जाओ तीन चीज़ लेकर जाओ मूं के दाने चावल बेलपत चावल जो 31 लेकर गए हो अपनी कामना करकर शंकर जी की देहली पर रख दो चोखट पर कहीं पर भी ये कांत में उसको रख दिया गए मूं के जो दाने लेकर गए हो वो 31 बेल पत्र अशुक सुन्दरी वाली जो जगा है आपको पहले बताया है कथा में अशुक सुन्दरी जी का इस्थान ये शिवलिंग ये जलाधारी जहां से पानी बहता है उसके बीच में एक मोटी सी लाइन होती है ह 2000 जो शंकर घुमान की छोटी लड़की अशुक सुन्दरी का इस्थाम है कि शिवजी के तेरा बच्चे तेरा बच्चे में सबसे छोटी लड़की अशुक सुन्दरी यहीं पर विराजमान होती है जहां से पानी नीचे गिरता है प्रतेक शिवलिंग के सामने एक मोटी सी लाइन होगी उस मोटी सी जो लाइन है असोक संदरी वहाँ पर जो 31 बेल पत्र लेकर गया हो अपनी कामना करकर पीला-चंदन लाल-चंदन लगाकर उस पेच समर्पित करते जह उसकी डंडी जहां से पानी बैता है उस और होना चाहिए आप निवेदन करकर देखो एक सुम्बर की अश्टमी पर करकर देखना दूसरी सुम्बर की अश्टमी आएगी अपने आप आपका काम हो गया होगा पावा से निवेदन को करो क्यों भटत रहे है बोला सब दुख का शिव शंकर जपूं तेरी माला भोले बाबा जपूं तेरी बाडला भोला सब दुख का तो भाख ओ भोला सब तू इनका टो आप उससे निविदन करेंगे राप्तो होगा शिवतत्तम में